हेलो एवरीवन, क्या आप मुझे सुन पा रहे हो? हीरल मैडम नमस्कार, हेमू, प्रियंका, आरजू, प्रथमेश, दीप, दिव्यांशा, अलकमा अली, दीप, चमेतिया, प्रियंका कुमारी, आरजू मैडम, प्रथमेश नायक, दीक्षा गौर, कैसे हो आप लोग? जबरदस्त। आग आ रही है क्या बाप? आवाज आ रही है क्या? जल्दी बताओ। Hi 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 Leo guy, welcome to the class. Pixie Sona, wow, अब वॉइस आ रही है, okay. Thank you, thank you Hiral for joining in. Hiral हमारे सीए इंटरमीडिएट की स्टूडेंट है, यहाँ पर आ गई है मिलने के लिए। नमस्ते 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 बेटा, नमस्ते, कैसे हो आप? I hope you are doing great. Kunal, welcome to the class. Akhilesh Daga, अरे सर ये अखिलेश सर है क्या? ये क्या ये अखिलेश सर हमारे क्लास में आए हैं? ओहो हो हो, इस दिस, क्या मैं ये क्या देख रहा हूँ? सर जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, thank you very much for joining in. क्या बात है, आज तो मतलब भाई दिन बन गया यार, इतने दिन बाद आके, मतलब आज तो आ, अखिलेश सर ने ज्वाइन करके दिन बना दिया, क्या बात है सर, कैसे हैं आप? यस, बहुत दिन हो गए यार, अब तुम लोगों को क्या बताऊं, मैं बता तो रहा था, मैं तब तुम लोगों को वॉइस नहीं आ रहा था। मैं बता रहा हूँ कि मेरी लाइफ में अभी इतना कुछ हो गया कि मैं यहाँ से यहाँ पर आ गया, समझ में आ रहा है? आप लोग पहचान सक रहे हो क्या कि जो चेहरा नजर आ रहा है और जो चेहरा यहाँ पिक्चर में है, पता ही नहीं चल रहा कि एक ही इंसान है। <laughs> Thank you, thank you very much guys, thank you very much. So thank you, thank you, that's amazing, awesome. तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है सीए adarsh joshi. भले ही मैं आपको दिख नहीं रहा हूँ, लेकिन ये इंसान और ये इंसान एक ही इंसान है। थोड़े दिन रुको, बाल वाल बढ़ने दो, हो सकता है कुछ रिसेंबल हो जाए। I'm a chartered accountant by profession and a professor by passion. I have a fabulous and wonderful grip on law. That's the reason I've been teaching law and BSAT from so many years now. And I've uploaded nearly 700 plus videos on various different YouTube channels and Unacademy Learning Hub combined. So please take out time and check out all those videos that I've uploaded till date. And you'll find some awesome, amazing videos to help you guys in your preparations. Do join the Telegram channel. The link is in the description of this video, livedaily.me/unacademyca. और पूरे बाहुबली परिवार की तरफ से मैं आप लोगों का तहे दिल से हाथ जोड़कर इस क्लास के अंदर करता हूं बहुत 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 स्वागत। दोस्तों एक महालिंक हम सारे एजुकेटर्स ने मिलकर बनाई है। आप सेकंड लास्ट टैब अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको मेरा टैब दिखेगा। आप जिस कंसेप्ट के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं उन सारे कंसेप्ट वाइज वीडियोस आपको यहाँ पर दिखेंगे और सभी के सामने उनको प्ले करने के लिए वीडियो का लिंक भी है और ये पूरा कंटेंट फ्री है, प्लीज इसको चेकआउट जरूर कर लेना। मई जून 22 बैच के लिए हमने यानी कि बाहुबली परिवार ने क्लासेस स्टार्ट कर दी है। जैसे कि आपको पता है हमारे दो चैनल्स है, Unacademy CA Foundation प्रो और Unacademy CA Foundation. दोनों चैनल्स पे क्लासेस फुल फॉर्म में चल रही है।
टीचर्स, क्लासेस, टाइमिंग, सब्जेक्ट आपके सामने है, प्लीज नोट डाउन कर लेना। मेरा पर्सनली टाइमिंग है twelve twenty, twelve ten P M का जो टाइमिंग है, यहाँ पर मैं आता हूँ एक्सक्लूसिवली फॉर दिसंबर 21 स्टूडेंट्स, और ये होता है स्पेशल क्लास में। 5 पी एम का क्लास का जो टाइमिंग है सिर्फ आप लोगों के लिए, कि मई जून 22 के लोगों बच्चों के लिए, हमारे लिए है। और प्लस का बैच भी बहुत जल्दी आने वाला है, लक्ष्य 2.0। लेकिन आपको लक्ष्य 2.0 तक रुकने की जरूरत नहीं। अगर आप अपनी प्रिपरेशन अभी और जल्दी स्टार्ट करना चाहते हो तो आप लोगों के लिए लक्ष्य बैच इस बार दो हिस्सों में आ रही है। पूरा बाहुबली परिवार इस बार लक्ष्य बैच 1.0 और 2.0 दो हिस्से में लेकर आया है। एक बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है 24 से और एक होने वाली है 22 दिसंबर से। टीचर्स के नाम विथ सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं और सारे बैच के डिटेल्स आपको बता दूं, it's not just a single course, it's a batch. Single Google Drive link, complete syllabus का कवरेज, यूट्यूब, यूट्यूब स्पेशल घूमने की जरूरत नहीं है, short term long term, uh, planning, Telegram group, exclusive Telegram group, periodic test और बहुत सारी चीजें यहां पर आपका इंतजार कर रही है। 1.0 का टाइम टेबल आपके सामने, 2.0 का टाइम टेबल जैसे ही बनता है आपके सामने हम लेकर आ जाएंगे। सर मैं दिसंबर 21 का CA Foundation YT स्टूडेंट हूँ, मेरा बीकॉम एंड फाउंडेशन दोनों एग्जाम सेम डेट पर स्टार्ट हो रहा है। अब बीकॉम का टाइम वन ten thirty to one P M है, मैं कौन सी एग्जाम दूं? श्याम दोनों एग्जाम दो, बीकॉम में आपको सिर्फ पास होना है और इन, आ, मतलब ज्यादा टेंशन उसका लेना नहीं, आपको टेंशन लेना है ca के एग्जाम का, ठीक है। तो don't forget that as well, go for both, है ना। चलिए, good evening everyone, let's start with our class. दोस्तों प्लस आपको मैं अभी बता दूं, ये अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहते हो लक्ष्य बैच, तो आपको प्लस लेना होगा जिसमें आपको live classes, weekly test, structured course और अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा। अगर आप आइकॉनिक लेंगे तो प्लस के अलावा कुछ आइकॉनिक बेनिफिट मिलेंगे, जैसे personalise course, study material, study planner, expert guidelines and test analysis. Plus के ऑप्शन है 3, 6, 12, 24 मंथ और सारे जगह पर CA Adarsh will give you maximum possible discount. Iconic के ऑप्शन है 6, 12, 24 मंथ, यहाँ पर भी CA Adarsh will give you maximum possible discount. Indian contract act में हम लोग बहुत आगे आ चुके थे दोस्तों। हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट क्या होता है, what is contract, agreement, offer, acceptance, बहुत सारी चीजें पढ़ ली। एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट का डिफरेंस देख लिया, एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट देख लिए। फिर हम आ गए थे what are the types of contract. Types of contract में हमने देख लिया था what do mean by valid contract, जिसमें सारे एसेंशियल है, void contract which cease to be enforceable, voidable contract enforceable at the option of one और more party, illegal agreement यानी कि इलीगल एंड अनएनफोर्सेबल, मतलब वैलिड तो है लेकिन एनफोर्स नहीं कर सकते। ये सारे हमने देख लिए थे। फिर मैंने आपको बताया था कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स लिखे हुए होते हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्ट बोल के होते हैं, लेकिन सारे केसेस में वो आते हैं एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। रिटर्न हो, ओरल हो, वर्बल हो, हर डॉक्यूमेंट वो आप चाहे किधर भी लिख रहे हो, कैसे भी बोल रहे हो, एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट में आता है। कुछ कॉन्ट्रैक्ट बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने बन जाते हैं। कुली वाला एग्जांपल आपको याद आएगा, वो भी हमने देखा था इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। फिर मैंने बताया था कुछ कॉन्ट्रैक्ट जो कॉन्ट्रैक्ट होते नहीं है लेकिन लॉ वहां पर कॉन्ट्रैक्ट जबरदस्ती घुसा देता है, उसे कहता है क्वासी कॉन्ट्रैक्ट, ये भी मैंने आपको पढ़ाया। फिर ई कॉम कॉन्ट्रैक्ट भी मैंने आपको पढ़ाया। फिर मैं बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस में गया था, मैंने आपको तीनों कंसेप्ट्स बता दी थी, एग्जीक्यूटेड, यूनिलैटरल एग्जीक्यूटरी और बायलैटरल एग्जीक्यूटरी। कुछ एग्जांपल हम लोग देख रहे थे, एक बार जल्दी से इन तीनों कंसेप्ट को देखकर फिर हम आज की क्लास आगे बढ़ा देते हैं। तो दोस्तों on the basis of performance में आ गया हूं, तो एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट मैंने बता देता हूं, एक बार दोबारा याद, याद देख लेना।
<laughs> क्या ये निशांत कुमार सर है? मुझे सच्ची बताइए क्या हो रहा है यहाँ पर? क्या मेरी आंखें, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है ये निशांत सर है? Are you sure? ओहो हो, क्या बात है, क्या बात है, क्या फेक आईडी है क्या? अरे मुझे यार बड़ा उम्मीद, आज तुम लोग ऐसे क्यों कर रहे हो? मेरे दिल की ख्वाहिशें इतनी बढ़ाकर क्यों गिरा रहे हो भाई? मैं इतना खुश हो गया था कि अखिलेश सर आ गए, निशांत सर आ गए, मतलब मैं तो मतलब फूले नहीं समा रहा था यार। ये क्यों धोखा दे रहे हो, क्यों धोखा दे रहे हो भाई? यस। <laughs> तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ऐसे नाम पढ़ के एक दिन ऐसा होगा कि इस गरीब की क्लास में और भी टीचर्स आएंगे। एनीवेज, तब तक, तब तक मैं इसी से काम चला लूंगा, आप भी अच्छे मैं भी अच्छा, ठीक है। चलिए, एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट में मैंने आपको बताया था consideration in a given contract could be an act और it can be forbearance, ठीक है। अब मैंने आपको कहा था कि एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट वो होता है जब जो भी कुछ करना है या नहीं करना है वो आइदर हो चुका है या नहीं करने की चीज रिकॉर्ड पे आ चुकी है। When all the like all the parties have performed all their ex-, uh, obligations, मैंने कहा था कि this is an executed contract. When one or more parties have not yet performed their obligation, फिर मैं आ गया था executory contract में। अब executory contract के अंदर दो तरह के मैंने आपको बताए थे, है ना, कौन से कौन से बताए थे? एक बताया था मैंने यूनिलैटरल एग्जीक्यूटरी और एक बताया था मैंने bilateral executory, right? What do you mean by unilateral executory contract? The unilateral executory contract, one-sided contract होता है जिसमें one party has performed their part of the obligation while other party has not yet performed their obligation. और bilateral executory contract क्या होता है? When neither of the parties have yet performed their obligations. किसी ने कुछ भी परफॉर्म नहीं किया, सिर्फ अभी एग्रीमेंट हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, कुछ परफॉर्मेंस हुआ नहीं है, तो वो चला गया था बायलैटरल एग्जीक्यूटरी में, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेता है यूनिलैटरल एग्जीक्यूटरी का। से for example, Mister M advertises payment of reward of rupees 5000 to anyone who finds his missing boy and brings him, है ना। फॉर एग्जाम्पल किसी का बेटा गुम गया तो उसने बोला कि भाई जो कोई भी मेरा बेटा ढूंढ कर लाएगा मैं उसे 5000 रुपए का इनाम दूंगा। Now the moment B traces the boy, that is mister, जैसे ही मिस्टर बी एक बंदा है रैंडम, उसने वो बच्चे को ढूंढ निकाला, एक एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट वहां पर बन जाता है। क्यों? क्योंकि बी ने अपना काम कर लिया, बी ने वो बच्चे को ढूंढ लिया, अब एक ही बारी है 5000 रुपए पे करने की, करेक्ट। सो इसे कहते हैं unilateral executory contract where Mister B has performed his part of the promise, he has already found and traced the boy, it is up to Mister M to perform his part, that is pay rupees 5000 to Mister B. Okay, so there comes into existence an executory contract because B has performed his share of obligation and remains for P Uh, sorry, sorry, Mr. M to pay the amount of reward to Mr. B. इसको बोलते हैं यूनिलैटरल एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, मैं अपने कुछ पर्सनल घर से भी एग्जांपल आया हूं, एक बार जरा ध्यान से देख लेना, है ना। C Adarsh advertise to pay 5000 for safely moving his boat into storage. मेरी बहुत सारी प्रॉपर्टी है, तुमको तो पता ही है, उसमें से एक बोट भी है मेरे पास। वो मैंने, मतलब मैंने लोगों को कहा कि जो कोई भी मेरी बोट स्टोरेज तक ले जा लेगा मैं 5000 रुपए उसे दे दूंगा। ठीक है, अब मेरी एक स्टूडेंट हुआ करती थी शिखा, ठीक है, अब उसका नाम मैंने यहाँ लिखा था, आज मैं इसको चेंज कर देता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल कर देता हूँ, क्या करूँ, आरजू कर देता हूँ। ठीक है, आरजू कर देता हूँ। तो एक स्टूडेंट है मेरी आरजू, उसने क्या किया, उसने मेरी आरजू पूरी कर दी, मतलब उसने क्या नाम है हर जगह यूज हो जा रहा है। उसने क्या किया, उसने मेरा बोट लिया और बराबर स्टोरेज में जाकर उसने बराबर स्टोर कर दिया। So she has performed her part of the obligation, now it is up to me to pay her rupees 5000। ये कौन सा टाइप का कॉन्ट्रैक्ट आ रहा है? अगर आरजू ने रिस्पॉन्ड किया एडवर्टीजमेंट को और बोट स्टोरेज में ले गई तो यूनिलैटरल एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट है। C Adarsh will have to pay 5000 rupees and then the contract will turn into executed contract. ठीक है, then insurance policies, insurance policies are also unilateral contract. Why? In the case of an insurance, the insurer promises to pay if certain acts occur under the terms of the contract's coverage. For example, मैं जब मोटर इंश्योरेंस लेता हूं तो मैं, मैं उसको पेमेंट कर रहा हूं हर साल, लेकिन वो कब पेमेंट करेगा? जब कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो जाए तब, सीधी बात है। सो एक यूनिलैटरल कॉन्ट्रैक्ट है, मैं उसको पेमेंट कर रहा हूं प्रीमियम का, वो मुझे पेमेंट करेगा जब कोई एक्सीडेंट हो जाएगा तब। So in an insurance contract, the offeree pays a premium specific specified by the insurer to maintain the plan and receive an insurance allotment if the specified event occurs. ठीक है, हेलो यश बेटा, ये बात तो मुझे भी पता है, लेकिन ये मैंने शौक से नहीं किया यार, आपको तो पता ही घर में क्या हुआ है। ठीक है, bilateral contract. Say for example, A promises to sell his plot to B for 1 lakh cash down, but B pays only 25,000 as earnest money and promises to pay the balance next Sunday. On the other hand, A gives the possession of the plot to B and promises to execute the sale deed on the receipt of the whole amount. The contract between A and B is executory because there remains something to be done on both sides. Simple है ना, आपने अभी तक पूरा 1 लाख रुपए दिया ना मैंने अभी तक आपके नाम पे डॉक्यूमेंट किया, तो ये बायलैटरल एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट है। आप मुझे बचा हुआ 75,000 रुपए देंगे, उसके बाद मैं सेल डीड पे साइन करके आपको जो प्रॉपर्टी है, फ्लैट है, आपके नाम पे कर दूंगा। इसे कहते हैं बायलैटरल एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट।
चलिए और बताओ, कुछ और एग्जाम्पल में लेकर आया था बायलैटरल एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट के। चलो, while talking to a friend, C Adarsh offered to buy his washing machine for 3000 rupees and the friend says yes. Then C Adarsh has entered into the binding bilateral executory contract. As a result, both the parties must fulfill their promise to each other. तो दोस्त से बात करते वक्त मैंने कह दिया कि भाई ठीक है, आपकी वॉशिंग मशीन जो है तीन हजार रुपये में परचेस कर लूंगा। दोस्त ने कहा ठीक है मैं बेच दूंगा। ना मैंने उसे पैसा दिया ना उसने मुझे वॉशिंग मशीन दी, बस हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया। तो it is a bilateral executory contract. मैं वॉशिंग मशीन खरीदूंगा, मुझे उसके लिए तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे और उसे वॉशिंग मशीन बेचनी पड़ेगी। जब हम दोनों अपना अपना काम कर लेंगे, ये एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। Okay, say for example usually CAs, lawyers, इसमें ऐसा होता है, मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। I don't know how many of you might be able to understand, but CAs और लॉयर्स में कैसा होता है मैं आपको सर्विस के बारे में बताता हूँ। Okay, please concentrate guys, please focus here, है ना। Rest everything is just wasting your time and, uh, future. Please focus here. Now say for example you are a chartered accountant, okay, and you have started your practice. Now what happens is basically you go and find yourself some clients, then you represent them in front of, say for example, income tax officer and a sales tax officer, uh, maybe GST officer, or maybe commissioner of income tax, है ना, and so forth. ये सारे जो है ये, ये, ये अथॉरिटीज है इनकम टैक्स की, सर्विस टैक्स के, जीएसटी के, सेल्स टैक्स के, कस्टम के, कहीं के भी हो सकते हैं। Being a chartered accountant, you know how to talk law, and your client needs your expertise, your knowledge to talk to these guys and solve his case. For example, हो सकता है उसके ऊपर कोई असेसमेंट आया हो, केस आया हो, स्क्रूटिनी आया हो, whatever, whatever it is, ये उसके ऊपर आया है तो उसके ऊपर आपको काम करना है, हेल्प करना है। तो how to do that? तो आप क्या करते हो ना, usually you don't charge them per visit. ऐसा होता है ना कि जैसे आईटीओ है, एसटीओ है, आपको उनके पास एक बार नहीं, आपको बार बार जाना पड़ता है जब तक आपका वो केस क्लोज ना हो जाए। फॉर एग्जाम्पल आपके क्लाइंट के ऊपर टैक्स चोरी का, है ना, टैक्स इवेजन का केस है, तो आपको एक बार में जाके तो काम नहीं होगा, आपको बार बार जाना पड़ेगा, अलग अलग प्रूफ देने पड़ेंगे, अलग अलग डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे, कन्विंस करना पड़ेगा, प्रूव करना पड़ेगा, अकाउंट फॉर करना पड़ेगा, और बाद में आपको वो केस सॉल्व होगा। आइदर आप केस जीतेंगे या तो केस हारेंगे। अगर आप केस जीत जाते हो तो आपके ऊपर की जो डिमांड है वो चली जाएगी, अगर आप हार जाते हो तो जो डिमांड है वो आपको विद इंटरेस्ट पे करना है, व्हाट एवर। ये कौन ca नहीं पे करेगा, पे तो क्लाइंट करेगा, but who will represent the client? The CA is going to represent the client. And the same thing happens if you are a lawyer.
लॉयर के केस में भी क्या होता है कि वो अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट करता है कोर्ट ऑफ लॉ में, फिर वो आ, हर एक डेट पे वो लॉयर जाता है, डॉक्यूमेंट्स लेता है, केस लड़ता है और अपने क्लाइंट के लिए केस जीतने की पूरी कोशिश करता है। Now usually what happens is ये सारे काम एक दिन में नहीं होते, इन्हें बहुत वक्त लगता है, इसे इसमें बहुत वक्त लगता है। तो what what we as a professional what we do is we charge them a lump sum amount. We usually charge them a lump sum amount. Say for example, I'll take, uh, say for example, I'll take 1 lakh for this case. Okay. Now it may take 1 day or it may take 1 month or it may take 1 year. ठीक है, बट ये हम बेसिकली आपसे चार्ज करेंगे and then we will fight a case for you and will help you win the case. Now what happens is, say for example, your client has agreed to pay you the amount of 1 lakh and you have also agreed to represent your client. In fact आपके क्लाइंट ने आपको 25,000 एज एन एडवांस भी दे दिया, चलो वेरी गुड, ओके। और आपने भी आईटीओ के सामने जाके रिप्रेजेंट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। आप गए, डॉक्यूमेंट लेके बताया कि सर मैं इस क्लाइंट के बिहाफ पे आया हूं, आप बताइए क्या आपने डिमांड किया है, क्या आपको गलत लगता है, मैं आप सारे डॉक्यूमेंट लेके आपके सामने आ रहा हूं। मुझे बताइए क्या दोनों में से कोई भी आ, काम हुआ है? नहीं ना आपको पूरा 1 लाख मिला, अभी तक 75,000 बैलेंस है, ठीक है, ना ही नहीं आपको 1 लाख मिला, ना ना आपको 75,000 रुपये आपका बैलेंस है। और साथ ही साथ साथ ही साथ क्या हो रहा है, एक और चीज, अभी तक ये केस भी पूरा सॉल्व नहीं हुआ है, केस चल रहा है, आपको डेट्स दी जाती है, डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं और आपको आना होता है बार बार और ये काम करवाना होता है, करेक्ट। सो इसको बोलते हैं bilateral executory. Why bilateral, bilateral executory? Because both the parties have something to do. आपको भी अभी जाना है, केस क्लोज करवाना है, उनको भी अभी आना है और के, केस क्लोज होने के बाद या पहले एज द केस में भी उनको भी आपको पेमेंट करते रहना है। तो समझ में आया, ये बहुत प्रैक्टिकल एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, वो भी हमारे प्रोफेशन से रिलेटेड दिया है, ताकि आपको एक आइडिया है बीइंग ए चार्टर्ड अकाउंटेंट हम लोगों की क्या जिम्मेदारी होती है, हम कैसे एक्ट करते हैं, और साथ ही साथ आपको पता चले कि कैसे एक बायलैटरल एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट बहुत फ्रीक्वेंटली प्रोफेशनल्स करते हैं। This may apply to doctor as well. कभी आप फॉर एग्जाम्पल किसी डॉक्टर से स्किन की किसी प्रॉब्लम के लिए ट्रीट मिल रहे हो या कोई कोई भी केस में आप मिल रहे हो डॉक्टर से, तो ये हो सकता है ना एक ही बार में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, आपको बार बार जाना पड़ता है, बार बार कंसल्ट करना पड़ता है। कुछ हेरिडिटरी प्रॉब्लम्स होती है, जैसे जैसे फॉर एग्जाम्पल डायबिटीज। अब डायबिटीज ऐसा थोड़ी ना है कि डॉक्टर के पास एक दिन की दवाई लिया, अरे वाह कल पेट दर्द एकदम बंद, अरे डायबिटीज है वो, उसके लिए आपको कंटिन्यूस डॉक्टर विजिट करते रहना पड़ेगा, कंटिन्यूस आपको उसके लिए कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट। जब किसी को कैंसर हो जाता है, कैंसर इज उसको it takes time for us to cure the cancer. तो बेसिकली ये सारे बायलैटरल एग्जीक्यूटिव कॉन्ट्रैक्ट बन जाते हैं where both the parties have are still performing their part but they have not done, they are not done performing it. तो ये सारे एग्जांपल्स याद रखना बिकॉज ये प्रैक्टिकल एग्जांपल्स आपके एग्जाम में आ सकते हैं। करेक्ट, समझ में आ रहा है?
Understood? Yep. Then C Adarsh enter into a contract with a lawyer stating therein that the said lawyer will represent C Adarsh in all or any cases which materializes in a period of 1 year. The remuneration for the same is also decided bilateral executory. C Adarsh is entered into contract with a client to represent him in respect of all income tax proceedings. Again, the remuneration is also fixed beforehand, bilateral executory. अब हो सकता है आपके घर में एसी होगा, आप में से किसी के घर में एसी होगा, आप में से किसी के घर में फ्रिज हो सकता है, है ना। यूजुअली एसीज के बारे में आपको बताता हूँ, या बाइक से आप लोग के पास बाइक है, कार है, ये इन चीज़ों को ना कंटिन्यूस रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस लगते रहता है। एसी का अगर आप देखेंगे तो उसको कंटिन्यूस मेंटेनेंस लगता है। और बेसिक जैसे वाटर प्यूरिफायर, ये तो पक्का सबके पास होगा, एसी कैसा सबके पास नहीं होता, बट वाटर प्यूरिफायर तो सबके ऑलमोस्ट बहुत सारे लोगों के घर पे है। आप देख रहे होंगे वाटर प्यूरिफायर में एक एएमसी का कंसेप्ट होता है, एएमसी का कंसेप्ट होता है जिसको आप फुल फॉर्म है एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट। ये सुना है आपने AMC, annual maintenance contract. What happens is ये प्यूरिफायर वाले एक, से फॉर एग्जांपल आपसे तीन हजार रुपए ले लेते हैं फॉर थ्री इयर्स, और अगले तीन साल में आपके एक्वागार्ड में कोई भी दिक्कत आती है तो they, they solve that free of cost for you. Same thing applies with AC, fridge, है ना, ये सारे कंसेप्ट सेम है। तो ये एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि से फॉर एग्जांपल, यू, कभी कभी क्या होता है, मेजरली बहुत सी बार वन टाइम पेमेंट हो जाता है। अगर वन टाइम पेमेंट हो गया तो वो यूनिलैटरल इसमें चले जाता है। यूनिलैटरल में कब? जब आपने पेमेंट कर दिया तीन हजार रुपए का, ओके, लेकिन तीन साल अभी खत्म होने हैं, तो तीन साल तक ये कवर चालू रहेगा, तो यूनिलैटरल हो गया। कभी कभी क्या होता है, पेमेंट भी आप पीरियोडिकल करते रहते हो और आपको जैसे हेल्थ इंश्योरेंस आप पेमेंट पीरियोडिकली करते रहते हो और कवर भी आपको पीरियोडिकली मिलते रहता है, वो केस में ये हो जाता है बायलैटरल, जहां पर आप इंस्टेड ऑफ पेइंग थ्री थाउजेंड बल्क आप क्या कर रहे हो, two thousand five hundred per month पे कर रहे हो। तो here you have not paid the entire amount, या सॉरी टू फिफ्टी पर मंथ पे कर रहे हो, टू फिफ्टी रुपीज पर मंथ पे कर रहे हो। तो here you have not made the entire payment, so आपके तरफ से पेमेंट पेंडिंग है, उनके तरफ से सर्विस पेंडिंग। तो this is bilateral executory. Rashi Goyal, आपके, आप मुझे कांटेक्ट करिए, मैं आपको, अ, कुशल का बनाया हुआ ट्रैकर सेंड करता हूँ।
ओके, चलिए देख चलते हैं डिफरेंस। ये भी मैं अपने मन से लाया, आपकी बुक्स में नहीं है। Difference between executed and executory. CA Adarsh has been looking at a car that he wants. मेरे को ऐसा बहुत साल से लगता था कि यार एक मर्सिडीज मेरे पास भी हो, सोच रहा हूँ खरीदूं नहीं खरीदूं। एक दिन मेरा दिमाग सनक गया, मतलब बस यार इतना पैसा क्यों है, क्या लूंगा मैं इतना पैसा लेके ऊपर जाना है मैंने। मैं गया मर्सिडीज के डीलरशिप के पास, सीधा एक परचेस कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया, बैंक अकाउंट से पचास लाख रुपए रुपए निकाले और उनको दे दिए, कहा कि ये कार अब मेरी। उन्होंने मुझे तुरंत कार की चाबी दे दी और कहा ले जाओ सर ये कार। मुझे बताइए कौन से टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है ये बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस, कौन से टाइप का हो गया ये बताना जरा। <laughs> बताओ भाई, मोहित, केविन, आरजू, बताओ। ये विकास बोले सर आपके पास तो ऑडी है ना। बेटा मेरे पास दो पैर है जिस पे मैं चल के घूमता हूँ। किसने बोला ऑडी क्यू सेवन वाली बात, मेरे को नहीं पता, मैं मेरा कोई सीन ही नहीं है इधर। वेरी गुड सर, ये एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट है। वाई एग्जीक्यूटेड? सिंपल है सर, आपको बताओ सिंपल है। आपने पेमेंट कर दिया, यस। उसने आपको कार दे दी, यस। तो अब क्या बचा, अचार डालना है वहां बैठ के, जाओ अपनी कार लेके घूमो। चलो ठीक है। दूसरा एक वही एग्जाम्पल को थोड़ा फेर बदल करता है। मुझे मर्सिडीज लेनी थी, मैंने फाइनली डिसाइड किया बस अब मैं मर्सिडीज ले रहा हूं। मैं डीलरशिप के पास गया और मैंने एक लीज कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया जिसमें मैं हर मंथ ट्वेंटी, से फॉर एग्जाम्पल हर मंथ मैं वन लाख रुपीज पे कर रहा हूं as an E M I for the car, और कार मुझे मिल गई है, कार मुझे मिल गई है। मुझे बताइए कौन से टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है? Rolls Royce. Yes Arzoo you are visible, मतलब your message message are visible at least. कुछ लोग बोल रहे हैं एग्जीक्यूटरी, कुछ लोग बोल रहे हैं अच्छा, very good, it is a unilateral executory contract.
Okay, let me change this into another example. Okay, let me change this. CA Adarsh को खरीदना था, uh, say for example Audi. He went to HDFC Bank, okay, and applied for personal loan. Car loan के लिए अप्लाई किया, पर्सनल लोन पे car loan, okay, and he was allotted car loan. He was allotted car loan. With this, he went to Audi showroom and bought, बताओ कौन सी गाड़ी लूँ ऑडी का? कुछ लोग बोल रहे थे ना Q7 वगैरह, क्या क्या हो रहा था यहाँ पे? कुछ लोग बोले थे अभी, मैं तो नहीं बोला, मैं तो बिल्कुल नहीं बोला, आप ही लोग बोल रहे थे। कौन सी गाड़ी बोल रहे थे बेटा ऑडी की? Q7। हाँ, विकास दुबे बोल रहा था Q7। तो मैंने Q7 परचेस करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। So what happened is, bank loan से मैंने ये Q7 ले ली। Okay, CA Adarsh bought Q7। बताइए कौन से टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है ये? चलो बताओ फटाफट। वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर प्रणव ने दिया यहाँ, और मैं उसके आंसर को थोड़ा फोकस में लाना चाहता हूं। प्रणव कहता है कि सर ये जो आप ऑडी परचेस करे हो ना, ये जो आपने ऑडी परचेस की है ये एग्जीक्यूटेड है, ओके, और ये जो आप लोन लिए हो ना, लोन जो CA आदर्श और HDFC बैंक के बीच का जो कॉन्ट्रैक्ट है ये एग्जीक्यूटरी है।
और उसमें भी कौन सा है? यूनिलैटरल। देखो बराबर लग रहा है क्या, जरा देखो समझ में आ रहा है क्या सर? क्योंकि ऑडी के शोरूम वाले को उसका पूरा पैसा मिल गया होगा फ्रॉम बैंक लोन इटसेल्फ। अब बैंक लोन आप ईएमआई में चुका रहे हो, तो the contract between the customer client and the bank is executory in nature, कि हर महीने आपको पेमेंट करना है, लास्ट में you will get a clean title. But the contract between C Adarsh and Audi showroom is executed because on account of this transaction और on account of this Q7, C Adarsh ने पूरा पेमेंट शोरूम को कर दिया है, वो चाहे वो खुद के जेब से हो या कार लोन। मैंने आपको बताया था, ए, एक बात याद रखना, कंसिडरेशन में मूव फ्रॉम एनी पार्टी, यहाँ पे कंसिडरेशन बैंक से मूव ऑन हो रहा है, 100% अलाउड। समझ में आएगा? देखो, good evening, good evening guys and girls, समझ में आएगा? देखो जल्दी से। Yes, perfect. Now let's move on to offer. क्या होता है offer? When one person signifies to another his willingness to do or abstain from doing anything with a view of obtaining an assent of such other person to such act or abstinence, he is said to be making a proposal. Sir ये आपको लर्न करना है और बहुत दिनों पहले मैंने आपको ये ऑलरेडी पढ़ा दिया था, एक बार इसका भी एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगा। What do you mean by willingness to do something? For example, हमारे पास है हेमूराज। हेमू ने दीक्षा से बात की और कहा I want to sell my mobile. So sorry, Hemu ने दीक्षा से कहा क्या, I want to sell my mobile for for example 50,000 rupees. Now this is his willingness to do something. ये उसने ऑफर दिया है। It now it is entirely up to Diksha whether she wants to accept it or not. वो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन ही नहीं है। मुझे बताइए ये डेफिनेशन पढ़कर, when one person that is Hemu signifies to another, another that is Diksha, willingness to do something, willingness to do something. What is this willingness to do something? Sell mobile for 50,000 or to abstain from doing. ध्यान से देखना, यस, वर्ड टू वर्ड लिखना है। समृद्धि है, she is a very good dancer, okay. Samriddhi, यहां पर मोहित भी एक बहुत अच्छा डांसर है। समृद्धि ने मोहित को जाके कहा कि I will not participate in Dance India Dance audition if you pay me 50,000 rupees. ना यहां पर फिर से डेफिनेशन पढ़ो, when one person that is Samriddhi signifies to another that is Mohit, क्या है, हर विलिंगनेस टू डू है या और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग एनीथिंग। यहां पर एब्सटेन फ्रॉम डूइंग एनीथिंग हो रहा है। और ये दोनों सेंटेंस जो आपने बोले है, इसको बोलने के पीछे का आपका उद्देश्य क्या था? With the view of obtaining the assent of that other person. Hemu चाहता था कि दीक्षा यहां पर यस बोल दे ताकि ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाए और हेमू का फोन पचास हजार में बिक जाए। समृद्धि चाहती है कि मोहित यहां पर यस बोल दे और कॉन्ट्रैक्ट हो जाए और समृद्धि को यहां फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिल जाए। ठीक है, ऐसे केस में I will say that Hemu is making an offer, Samriddhi is making an offer. देखो समझ में आ रहा है क्या ऑफर के बारे में? Yes Vikas, you can watch. Thank you Rishabh, thank you very much Rishabh, God bless you बेटा, बहुत अच्छा लग रहा, मजा आ गया। देखो समझ में आया क्या सबको? यहां पर दोनों चीजें हो गई बेटा, विलिंगनेस टू डू और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग, दोनों चीजें आ गई। ठीक है ना, what are the essentials of the offer? See, before we go ahead, let me introduce you to some parties to the contract. ठीक है, ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना। Okay, Kevin offered his car to Priyanka. Car का वैल्यू था एट फाइव लाख रुपीज। अब ध्यान से देखना, शांति से सुन के मेरे को बताओ, यहां पे ऑफरर कौन है?
यहाँ पे ऑफरी कौन है? यहाँ पे प्रोमिसोर कौन है? यहाँ पे प्रोमिसी कौन है? यहाँ पे एक्सेप्टर कौन है? ठीक है, एक एक करके जवाब देना। पहला मैं आ रहा हूं एक पे, ऑफरर। जल्दी से बताइए who is offerer, who is offerer? Kevin. Who is offeree? Who is offeree? Priyanka. Who is promisor? Who is the person who is promising something here? Who is the promiser? Kevin. Kevin is the promiser. He is promising to sell his car for 5 lakh rupees. Who is promisee? Who is promisee? चलो जल्दी से बताओ प्रोमिसी कौन है? प्रोमिसी इज इक्वल टू, नाम लिख के बताओ। Promisee is equal to who, नाम लिख के बताओ। ऐसा लिखो, promisee is equal to Kevin या प्रियंका। जल्दी लिखो क्या है, कौन है प्रोमिसी? समृद्धि अग्रवाल लिखती है प्रोमिसी प्रियंका है, कुणाल लिखता है प्रियंका, अली लिखता है प्रियंका, प्रथमेश प्रियंका प्रोमिसी, विकास बोलता है acceptor Priyanka, promisee Priyanka, Priyanka promisee, है ना। जितने भी लोगों ने लिखा है that Priyanka is a promisee या acceptor, they are all wrong. अरे अपना काम ही है विडू भाई, स्पेयर टाइम पे लोगों के दिल और कंसेप्ट तोड़ने का ही काम करता हूं। जो कोई भी यहां बैठ के बोल रहा है ना कि प्रियंका इज अ प्रोमिसी, गलत बात। जो कोई भी कह रहा है प्रियंका इज एन एक्सेप्टर, गलत बात। पूछो क्यों? क्यों? क्या मैंने आपसे कहा कि Priyanka has accepted the offer?
क्या एक बार भी जब से मैंने एग्जाम्पल शुरू किया मेरे मुंह से एक भी बार ये वर्ड निकला that Priyanka has said yes, या Priyanka has agreed to this offer, या Priyanka has accepted the offer, Priyanka is ready to, uh, perform हर पार्ट? मैंने बोला नहीं। मैंने सिर्फ इतना कहा Kevin has offered to sell his car for 5 lakh rupees to Priyanka. I have never have I ever told you that Priyanka has accepted the offer. क्या सीखने मिला इससे आपको? सर इससे हमें एक बहुत गहरी सीख मिली, इससे हमको एक बहुत गहरी सीख मिली, और वो गहरी सीख ये है, until and unless the promisee accepts the offer, you cannot call him or her promisee. जब तक ऑफरी एक्सेप्टेंस नहीं दे देता, एसेंट नहीं दे देता, यस नहीं बोलता, एग्री नहीं करता, आप उसे प्रोमिसी या एक्सेप्टर नहीं बुला सकते। ओके, सो यहां पर आंसर आप बिना ये चेक करे मत देना कि whether Priyanka has accepted the offer और not. So let's assume, let's assume Priyanka accepts the offer. अब आप यहां पे प्रियंका लिखो। कितने लोगों को समझा बताना यार, कितने लोगों को ये कन-, और ये देखो मजाक लग रहा होगा आपको, छोटा सा कंसेप्ट है, लेकिन sir if Priyanka is not promisee then how she can offeree? यही तो समझा रहा हूं बेटा। ऑफरी तो अगर मैं आपको कुछ ऑफर कर दूं तो मैं बन गया ऑफर और आप बन गए ऑफरी। ऑफरी बनने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ता। कार्तिक, ये आपका क्वेश्चन है, you don't have to do anything to become an offeree. Some random guy came to you and say कि will you buy my mobile? The moment he, he offers you to buy his mobile, you become offeree. There is no, nothing that needs to be done on your part to become an offeree. But yes, to be called as a promisee or to be called as a acceptor, you need to first accept the offer. Say next, Priyanka ने आके say for example आपको कह दिया, will you purchase my mobile for 10,000? Karthik, you became offeree instantly. Even if you decide to say no, you are still offeree because offer was made to you. But you will not be, we will not call you promisee, we will not be able to call you acceptor till the time you say from your, utter this words from your own mouth, yes, I accept your offer. Is this point clear?
अब देखो यहां पर क्या लिखा है, the person making the proposal और offer is called promiser और offerer. The person to whom the offer is made is called offeree, and the person accepting the offer can be called as promisee या एक्सेप्टर। तो याद रखना, मैं आपको बार-बार कह रहा हूं, ऑफरी को प्रोमिसी बनने के लिए, ऑफरी को प्रोमिसी या एक्सेप्टर बनने के लिए एक बेसिक रिक्वायरमेंट है और वो है एक्सेप्टेंस। जब तक आप एक्सेप्टेंस नहीं दोगे आप ऑफरी ही रहोगे, आप कभी जिंदगी में प्रोमिसी या एक्सेप्टर नहीं बनोगे। यस, अभी मैं डेली इसी टाइम पे आता हूं बेटा लाइव, समझ गया? Are we on same page everyone? Next, for a valid offer the party making it must express his willingness to do और not to do something. देखो भाई, मैंने आपको बताया कोई भी ऑफर जब आप देते हो तो आप कुछ तो ऑफर कर रहे हो आइदर to do something. For example, मैं तेरे लिए खेत, आ, मैं तेरे को मेरा खेत बेच दूंगा, मैं तेरे को मेरी कार बेच दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं कटिंग कर दूंगा, मैं शेविंग कर दूंगा, मैं गोल्ड का चेन बना दूंगा, I will buy clothes for you, I will make a car for you, I will make a mobile. कुछ तो करने का ऑफर कर रहे हो आप, या कुछ ना करने का ऑफर कर रहे हो। For example, I will not go to, I will not go to court because of this, I will not, uh, participate in this, I will not, uh, let this happen, I will not let that happen, I will not do this, I will not do that. So all the offers will either be a willingness to do something or a willingness to not do something. Both the cases turns into a valid offer. But याद रखना, there must be an expression of willingness to do or not to do something. For example, uh, I am willing to sell a sell some rice to you for 20,000 rupees या 20 rupees. तो वो राइस बेचने का एक willingness to do है, करेक्ट? या मैं आपसे कॉन्ट्रैक्ट करूं, I will not sell my rice to anyone but you, that is also an offer. Hello, I will not sell my rice to anyone else in the entire world but you. This is also an offer. So your offer must contain a willingness to do or not to do something. ये याद रखना। अब जो विलिंगनेस है ना, ये जो आप बताओगे, इसका विलिंगनेस बताने के पीछे का आपका इंटेंशन होना चाहिए to get the assent of the other person. Before I begin explaining this, assent का मतलब होता है हाँ बोलना, यस, हाकार सुनना, यस, हाँ, ओके, एग्रीड। समझ में आ रहा है मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? ये जो आप विल, ये जो आप एक्सप्रेस कर रहे हो ना कि सुनना, will you purchase rice from me, मैं ये पूछ रहा हूं, मेरे को एक्सपेक्टेड है कि आप उसके लिए मुझे रिस्पॉन्ड दोगे यस। तो entire offer is stated in such a way to obtain assent of other party. ठीक है, सिर्फ example where A tells to B, अब ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जरा ध्यान से देखना, ठीक है। यहां पे मिस्टर ए है, मिस्टर ए की एक बचपन की दोस्त मिस बी, एकदम क्यूट सी लड़की है, ठीक है। मिस्टर ए मन ही मन में मिस बी को कई सालों से चाहता था, कई सालों से, बचपन का प्यार, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रही, वो वाला स्टोरी था, है ना। अब क्या हुआ, एक दिन मिस्टर ए और मिस्टर बी कैफे में गए कॉफी पीने। कॉफी पीते पीते मिस्टर ए ने मिस बी से पता है क्या कह डाला, क्या? I wish to get married by the end of 2021। ध्यान से मेरा सेंटेंस ध्यान से सुनना, मैं क्या कह रहा हूं। मिस्टर ए ने मिस बी से कह डाला I wish to get married by the end of this year 2021। मुझे बताइए, आप सोच समझ के बताना, is it an offer? Is it an offer? क्या आपको लगता है एक ऑफर है? क्या बात है Mohit, I am very much happy that you are finding things useful here. Yes, ये ऑफर नहीं है सर। क्यों नहीं है ऑफर? अरे सर आपने ये जो सेंटेंस बोला है, this is not said with the intention of, uh, getting an assent of other party, तो जस्ट एक स्टेटमेंट है। हाँ, अगर मैं ऐसा बोलता, अगर ए ऐसा बोलता, I wish to get married by the end of 2021, will you marry me? Now will you marry me is an offer. It's a pure question, it's an offer to which the other guy is, uh, girl is either going to say yes or no. And if she says yes, if she says yes, then it offer plus acceptance become an agreement, which is legally enforceable and hence it becomes a contract. अब आप कहेंगे सर शादी की बात करना क्या कॉन्ट्रैक्ट है? हाँ सर, यानी जो मैं अपने <laughs> आ, <laughs> अपने फ्रेंड को मैं इतने दिन से कह रहा था या कह रही थी, क्या ये, क्या ये एक कॉन्ट्रैक्ट है जो हमने कर दिया है, हमें कॉन्ट्रैक्ट और हमको पता भी नहीं है। हाँ बेटा, हाँ बेटा, हाँ, लेकिन डोंट वरी, है ना, आप में से आधे लोग तो माइनर हो तो आप बच गए, और जो माइनर नहीं भी है उन लोगों के लिए अब बात ऐसी है कि yes it is a valid and binding contract, so be aware, है ना, before saying uttering such kind of words. अब, अब <laughs> बत्ती जली होगी बहुत सारे लोगों की। सो वेयर एट, अब अभी क्या होगा, अभी ऐसा किसी ने कुछ सवाल पूछा तो आगे वाला इंसान बोलेगा सॉरी सॉरी आवाज कट रहा है, आवाज कट रहा है, network, network issue, network issue, bye bye bye. <laughs> बस सोना मोना सब गया अभी। So where A tells to B that he desires to get married by the end of 2019, it does not constitute an offer of marriage. Therefore, A constitute to constitute an offer, there must be a willingness to do something, right? Or not to do something. For example, if he further adds, will you marry me? Now this will constitute an offer. Now offer can be positive as well as negative. For example, अब मैं आपको दो, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव एग्जांपल देता हूं, ठीक है। Say for example, uh, Alkama Ali is a very good, uh, singer, okay. Alkama Ali ने प्रॉमिस कर दिया, uh, किसको, ओ, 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 नया कुछ नाम, प्रथमेश को, प्रथमेश को उसने वादा कर दिया that I will sing in your function. जो भी आपके घर में बर्थडे का कोई फंक्शन है तो आई विल सिंग देयर। मुझे बताइए ये पॉजिटिव है या नेगेटिव? सर ये पॉजिटिव है। Sir what do you mean by positive? Here there is something that needs to be done, कुछ करने का ये ऑफर है। पॉजिटिव का मतलब होता है डूइंग समथिंग। यहाँ पे क्या होने वाला है, अलका, Alkama Ali is going to sing in the event hosted by Prathamesh. It's this an offer to do something, it's an offer to do something. Now let me give you another example. Let me give you another example. Pranav. Now what Pranav has done, Pranav ने नया नया, अरे रुको प्रणव नहीं लेते, लड़की मतलब यहाँ पे ना मजा बहुत आती है, रुको। अब मैं लास्ट टाइम पे ऐसे कोई एक मस्तीखोर बच्चा ढूंढता था, अब इस क्लास में कोई मस्तीखोर बच्चा समझ नहीं आ रहा है मेरे को। बड़े ईमानदार बच्चे हैं इस क्लास के अंदर। हम्म, किसका नाम लू, चलो लूसीफर का ले लेता हूँ। <clears throat> अब क्या हुआ, लूसीफर नया नया, अ, बाइक चलाना सीख रहा था, है ना, तो ऐसे ऐसे चलाता था बेचारा। अब एक दिन वो चला रहा था बाइक, सीख रहा था, देखा एक ऐसे स्लोप था, स्लोप, स्लोप पे भाई अपने बाइक लेके ऐसे चल रहे थे, ठीक है। और, अ, इस तरफ में ऑल चैलेंजर खड़ा था, नीचे नीचे खड़ा था, ऐसे ही अपना बातें बातें कर रहा था, राइट। अब यहां से निकला लूसीफर, नया नया बाइक सीख रहा है, और वो आ गया स्लोप पे। स्लोप पे आया, उससे गाड़ी कंट्रोल नहीं हुई, गाड़ी आ रही है फुल स्पीड में नीचे, उसे ब्रेक मारना नहीं समझ रहा है। ऑल चैलेंजर नीचे खड़ा हुआ है बहुत ज्यादा जोर से, उसे समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, लेकिन उसे सडनली दिखता है कि बहुत जोर से एक गाड़ी वाला उसकी तरफ गाड़ी लेके आ रहा है, बहुत स्पीड में आ रहा है। और उधर ऑल चैलेंजर यहाँ खड़ा है, उसे समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या करे, राइट जाए लेफ्ट जाए। वो राइट जा रहा है तो लूसीफर भी राइट जा रहा है, वो लेफ्ट जा रहा है तो लूसीफर भी लेफ्ट जा रहा है, वो दोनों राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट खेलते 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 ब्रेक मारा, एक्सीडेंट हो गया, रब्बा रब्बा, ओहो एक्सीडेंट हो गया। और ऑल चैलेंजर के ऊपर भी थोड़ा डेंट आ गया, उसके गाड़ी के ऊपर रे, उसको कुछ नहीं हुआ, दोनों बच्चे तो सलामत रहे, लेकिन ऑल चैलेंजर के गाड़ी पे डेंट आ गया लूसीफर के गाड़ी से। अब यहां पे all challenger is saying to Lucifer, I will not file a case against you if you pay me repairs plus 5000 rupees या 1000 रुपीज। ऑल चैलेंजर बोल रहा है कि भाई देख मेरी गाड़ी को जो ये डेंट आया है ये तो ठीक करा दे और ऊपर से 5000 रुपए दे दे मेरे को, तो मैं तेरे ऊपर केस नहीं फाइल करूंगा। This even though it sounds negative, it's a perfectly valid contract. Even though it sounds negative, it's a perfectly valid offer. बताओ समझा कि नहीं? <laughs> होता है Lucifer, this is first time for everything. <laughs> हेमूराज बोल रहे हैं, मुझे लगा सर दोनों को मार देंगे। <laughs> अरे मैं मारता नहीं रे कभी किसी को। ये एग्जाम्पल में किसी आज तक किसी अटेम्प्ट में मैंने बच्चे को कुछ नुकसान नहीं होने दिया। बट आप you are getting the point. It can be something with respect to doing something और it can be not doing और एब्स्टिनेंस एज वेल।
Okay, for example, A offer to sell his car to B for 3 lakh. It is an act of doing. A is making an offer to B. When A asked B after his car meets with an accident with B's scooter not to go to court and he will pay for the repair charges to B for the damage to B's scooter, it is an act of not doing something and hence it is also a perfectly valid offer. Okay, तो देखो आप लोगों को ये समझ में आया क्या? And tomorrow we are going to start with kinds of offer, and this is from here onwards some important concepts are going to get, uh, uh, you know, get in the system. तो बता देना कैसा लगा आज का क्लास। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे। There is a 50-50% probability, मैं अभी बता रहा हूँ 50-50% चांस है about tomorrow's class, but after tomorrow I will be regular, I promise you guys. I know इतना कुछ मेरे लाइफ में अभी लास्ट कपल ऑफ वीक्स में हुआ है कि I was almost absent from Unacademy, and right now I need your support. So please don't forget to support me by using the referral code C Adarsh in buying Plus if you are planning on buying Plus, or anyone you know is going to buy Plus. Please don't forget to use the referral code C Adarsh. Plus लेने से आपको लाइव क्लासेस देखने मिलती है, वीकली टेस्ट देखने को मिलता है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और अनलिमिटेड एक्सेस भी होता है। आपके लिए personalise guidance, study planner, study material, expert guidelines और टेस्ट एनालिसिस पाने के लिए आइकॉनिक भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लस में आपके पास ऑप्शन है 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ और आइकॉनिक में आपके पास ऑप्शन है 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ और सारे जगह पर सी आदर्श यूज करने से आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिलेगा। CA Foundation और इंटरमीडिएट का कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है। इसमें 12 मंथ और 24 मंथ के कॉम्बो बहुत अच्छे ऑप्शन है, जहां पर आप CA Foundation प्लस इंटर दोनों पढ़ सकते हो। 24 मंथ्स आपके लिए सबसे ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है और सबसे ज्यादा बेनिफिशियल है। केवल 28,000 कुछ रुपए में आपको अगले 2 महीने plus two plus, years, two years plus, 24 months के ऊपर कुछ ना कुछ ऑफर भी मिल जाता है, क्योंकि आप, uh, CA Foundation प्लस इंटर पढ़ पाएंगे। यहाँ पर भी अगर आप सीए आदर्श यूज कर लेते हो ना भाई, तो आपको तो मैक्सिमम पॉसिबल, uh, डिस्काउंट मिलेगा, मुझे आपका मैक्सिमम पॉसिबल लव और सपोर्ट मिलेगा। और ये क्लास अगर मैं, अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करते हो तो ये क्लास मैं एंड तक, अ, लेकर चला, चल पाऊंगा आप लोग के साथ। और also don't forget to join scholarships जो हर संडे होती है 12 बजे, अ, वहां पर भी आप सी आदर्श कोड यूज कर सकते हैं। Don't forget to tag us as hashtag CA Bahubali team. Thank you very much for joining in, and don't forget to hit the like button, share the videos, hit the bell icon, and let us inform everyone that Don is back. Yes, thank you very much for joining in. I hope you guys like this class today. God bless you all. Sir कोई है क्या टेलीग्राम या मेल पे? टेलीग्राम पे बेटा है ना हमारा चैनल Unacademy, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you very much Mohit, God bless you, most most welcome बेटा।
अरे ये तो मेरा काम है हेमूराज, क्या बोलूँ मैं, है ना। तो thank you, thank you, God bless you all, lots of love, take care and I hope to see you very soon in the next batch. तो tomorrow mostly there will be class, but अगर नहीं हो पाई तो मैं बता रहा हूं आपको second onwards you will not see me missing any class for sure. Thank you very much, God bless you all, lots of love, take care, I will see you in the next one, bye bye.